Hello friends, welcome to Angel Maths competition. Friends, आज की वीडियो स्टार्ट करेंगे ankit bhati sir की बुक से, और इस बुक के क्वेश्चनों का सॉल्यूशन जैसे कि आप सभी को मालूम है बड़ा ही जबरदस्त चल रहा है। तो आज की वीडियो में हम चैप्टर नंबर सिक्स अनुपात समानुपात की आज ये सेकंड वीडियो है, जिसमें क्वेश्चन नंबर इक्कीस से आज की वीडियो स्टार्ट होने जा रही है। बहुत ही जबरदस्त और बेस्ट सॉल्यूशन के साथ आपको इस बुक के क्वेश्चनों का सॉल्यूशन मिलेगा। और यूपी पुलिस दो हज़ार तेईस चौबीस से रिलेटेड जो भी आपके सामने यूपी पुलिस से रिलेटेड एग्जाम होगा उसमें ये बुक बहुत ही जबरदस्त कारगर सिद्ध होगी। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो हम इस बुक के क्वेश्चनों को आसान टेक्निक में कन्वर्ट करने के लिए आपको पहला क्वेश्चन शुरू कर रहे हैं। तो देखिए, बहुत ही जबरदस्त और बेस्ट है, बड़ा जबरदस्त टैलेंट है। आप देख लीजिए इसका सॉल्यूशन मैं कैसे बताता हूं। सभी जानते हैं इसका सॉल्यूशन, लेकिन इस तरह नहीं करते सभी। आप देख लीजिए, जैसे मैं यहां पर आपको बताऊंगा, यदि ए अनुपात बी का रेशो दो अनुपात तीन है, बी अनुपात सी का रेशो चार अनुपात पांच है, तो ए बी सी का रेशो बताए। तो देखिए, कहीं भी इस तरह से अगर तीन बंदों का ए बी सी का रेशो पूछा जाए तो बहुत ही आसानी से आप ऐसे तीनों का अनुपात ज्ञात कर सकते हैं। देखिए, पहली कंडीशन में दो तीन है, दूसरी कंडीशन में चार और पांच है। तो देखो, इस चार का मल्टीपल मैं इनमें दोनों में लगातार बारी बारी करूंगा। देखिए, चार दूनी आठ, ए का रेशो आ गया अनुपात, चार तीय बारह, इसमें करूंगा चार तीय बारह, और सी का रेशो निकालना है, पांच की गुणा करूंगा इसमें लास्ट वाले में। तो जहां भी आपको ऐसे दिखाई दे सेम ये मेथड यूज करना, पांच तीय पंद्रह। तो लीजिए, आ गया आपका ए बी सी का रेशो आ चुका है, बहुत ही आसानी से आपको मालूम हो गया। तो कहीं भी फ्रेंड अगर इस तरह का क्वेश्चन आपको देखने को मिलता है तो आप सेम ये मेथड यूज कीजिए। जब बी दोनों के साथ हो, यहाँ पर ए के साथ भी बी है और बी सी के साथ भी है, तब ये कॉन्सेप्ट आप सेकंडों में कर सकते हो, अर्थात आप क्वेश्चन पर देखते ही नज़र से आप क्वेश्चन का सॉल्यूशन बता सकते हो। तो हमारे क्वेश्चन का आंसर आ गया ऑप्शन सी, आठ बारह और पंद्रह का रेशो होगा ए बी सी का। चलिए नेक्स्ट, अब नेक्स्ट करते हैं जबरदस्त, बहुत ही सुपर जबरदस्त तरीके से। देखिए, यदि x बटे दो बराबर y बटे तीन बराबर z बटे पांच हो तो x Y z का रेशो बताना। तो जैसे कि आपको मालूम है बटे में मान अपना होता है, जब बराबर आ जाए और ऊपर कोई भी संख्या ना हो, केवल ये वाली x के बटे में दो, y के बटे में तीन, z के बटे में पाँच। इसका मैं आपको एक छोटा सा पॉइंट बताता हूं। देखो जैसे x के बराबर दो आ रहा है तो x का मान होता है ये, x के ऊपर दो आ जाए तो x का मान होता है, और x के बटे में दो आ जाए तो x का मान दो होता है। तो ये तीन कंडीशन होती है, कहीं भी आपको दिखाई दे तो वहां पर x की वैल्यू इस फॉर्म में मानी जाती है। तो x का मान यहाँ पर दो, y का तीन, z का पाँच। तो x Y z के रेशो हमें मालूम हो गए, बटे का मान अपना होता है दो, तीन और पाँच। तो यही हमारे क्वेश्चन का आंसर बन जाता है, बहुत ही आसानी से देख लीजिए फ्रेंड। दो अनुपात तीन अनुपात पाँच, option D is right answer. तो देखो डी is right answer. और आपका मैथ बहुत ही जबरदस्त बनाया जाएगा, आप धीरे धीरे देखते रहना। इस बुक के बाद मैं जबरदस्त बुक लेकर आऊंगा, बहुत ही खतरनाक सॉल्यूशन दूंगा, इससे भी ज्यादा खतरनाक। तो आप देखिए नेक्स्ट मैं आपके सामने क्वेश्चन नंबर तेईस दिखाता हूं। कुल पाँच सौ चार छात्रों में लड़कों व लड़कियों का अनुपात तेरह ग्यारह के रेशो में। देखिए ये हमारा जो इक्वल टू इक्वल होता है, ये ये जबरदस्त कॉन्सेप्ट है। इससे आप ऑल ओवर इंडिया में जो भी लैंग्वेज वाले क्वेश्चन होते हैं मैथ के, उन सभी क्वेश्चनों का सॉल्यूशन आप इसी से निकाल सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर कुल छात्रों की संख्या दे दी है, संख्या के रूप में आ गई है कुल, यानी कि योग दिया है, कुल योग को ही कहा जाता है। कुल योग छात्रों का कितना है पाँच सौ चार। और यहाँ लड़के लड़कियों के रेशो का योग आ गया, अनुपात का योग आ गया तेरह ग्यारह चौबीस, तेरह ग्यारह चौबीस, चौबीस दूनी अड़तालीस, चौबीस ही कम चौबीस, कट गया इक्कीस बार। तेरह ग्यारह का रेशो है यहाँ पर बॉयज और गर्ल्स का। अब देखो यहां से मुझे मालूम हो जाएगा कितने लड़के हैं कितनी लड़कियां हैं। यदि मैं गुणा करूंगा इक्कीस की तेरह में, इक्कीस तीन तिरसठ, तीन इक्कीस एकम इक्कीस और तीन इक्कीस और छः सत्ताईस, दो सौ तिहत्तर हो जाएगा। अब इक्कीस की गुणा यहाँ भी करूंगा, इक्कीस एकम इक्कीस, एक दो, इक्कीस एकम इक्कीस है और दो, इक्कीस एकम इक्कीस, एक हासिल दो, इक्कीस एकम इक्कीस और दो तेईस। ये हो गया हमारा यहाँ लड़के लड़कियों की संख्या दो सौ तिहत्तर में दो सौ इकतीस है। अब यदि उसने कहा है कि यदि तीन लड़कियां और आ जाती है तो आप अनुपात बताएं, तो तीन लड़कियां यदि मैं और जोड़ दूं तो अब लड़कियों की संख्या होगी दो सौ चौंतीस, लड़कों की संख्या वही रहेगी दो सौ तिहत्तर। तो नया अनुपात बताइए आप, तो दो सौ तिहत्तर रेशो दो सौ चौंतीस, तो नया अनुपात देखो तेरह से कट सकता है ये, तेरह ही कम तेरह, सॉरी तेरह दूनी छब्बीस, तेरह ही कम तेरह और तेरह ही कम तेरह अट्ठे एक सौ चार, फिर कटेगा ये तीन से कट जाएगा, तीन सत्ते इक्कीस और तीन छः अठारह, सात छः का रेशो आ जाएगा। तो सात छः का रेशो बनता है नया रेशो, तो option A is right answer. तो क्वेश्चन का आंसर आ गया सात रेशो छः।
क्वेश्चन नंबर चौबीस, देखिए बहुत ही जबरदस्त और बेस्ट क्वेश्चन आपके सामने, आप देख लीजिए इसका सॉल्यूशन कितना जबरदस्त किया जाएगा। देखो महिला और पुरुषों का अनुपात तीन दो है, महिला वोमेन हो गई और पुरुष हो गई मैन, इनका रेशो हो गया तीन दो, ऐसे लिखेंगे। यदि बीस पुरुष और आ जाते हैं तो अनुपात दो तीन हो जाता है। देखिए अनुपात दो तीन हो जाता है, कब होता है? जब बीस पुरुष आ जाते हैं। यहाँ बीस पुरुष आ गए तो देखो उनमें पुरुषों की संख्या ही बताई गई है कि यदि बीस पुरुष आ जाए, महिला तो नहीं आई तो महिला हो गई यहाँ पर जीरो। जब महिला नहीं हुई तो महिलाओं की यहाँ पर जीरो माना जाएगा, पुरुष आ गए यहाँ पर बीस। अब देखिए क्रॉस मल्टी के अंतर से बड़ा जबरदस्त तरीके से बहुत इजी सॉल्यूशन हो जाएगा। और पूछा है महिलाओं की संख्या ज्ञात करनी है, तो देख लीजिए अब आप क्रॉस मल्टी का अंतर यहाँ पर ये किया जाएगा, तीन तीन नौ, दो दूनी चार, तो देखिए नौ में से चार घटाएंगे पांच बचता है। अब यही तरीका इधर करेंगे, बीस दूनी चालीस और तीन की गुणा जीरो में करेंगे जीरो, तो चालीस आ जाता है संख्या में। तो साइड में संख्या में तो चालीस आता है दोनों का अंतर, और रेशो में अंतर आता है हमारा पाँच, ये वाला रेशो का और ये वाला संख्या का, तो अंतर बराबर अंतर करेंगे, एक रेशो की वैल्यू आ गई आठ, पाँच कम पाँच अठे चालीस, एक रेशो की वैल्यू आठ। देखिए इजी, बिल्कुल इजी। अब पूछा है महिलाओं की संख्या, महिलाओं का रेशो ये रहा तीन, तीन में गुणा कर देंगे तो महिला हो गई चौबीस। बहुत ही जबरदस्त, बहुत ही लाजवाब। ये रहा आपके क्वेश्चन का आंसर, महिलाओं की संख्या हो गई चौबीस, option C, option C is right answer. देखिए तोड़ दिया जाएगा सवाल, बिल्कुल फिनिश फिनिश किया जाएगा, आप देख सकते हो। और इससे भी टफ टफ जितने भी एस एस सी सी जी एल से भी रिलेटेड क्वेश्चनों का सॉल्यूशन आपको इसी तरह सेकंडों में दिया जाएगा। ये यू पी पुलिस के चल रहे हैं, सी जी एल के भी आपको बताए जाएंगे। बहुत ही बेस्ट सॉल्यूशन मिलेगा इस कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग आपको। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। यदि आठ सौ रुपए की राशि को रवि, मोहन और गोविंद में दो पांच तीन के अनुपात में बांटा है। देखिए टोटल योग आ गया आठ सौ रुपये, संख्या में आठ सौ रुपये आ गया योग। और अब हम इन तीनों का रेशो का योग करेंगे, तीन और पांच आठ दो दस, एक रेशो की वैल्यू आ गई अस्सी। अब हमसे पूछा है मोहन गोविंद की राशि का योग, मोहन और गोविंद की राशि ये रही, मोहन और गोविंद का पांच तीन आठ है, आठ में अस्सी की गुणा करेंगे आठ अठी चौंसठ, छः सौ चालीस हो जाएगा। मोहन और गोविंद की राशि का योग हो गया छः सौ छियालीस। देख लीजिए option C is right answer. तो क्वेश्चन के आंसर ऐसे ही मिलेंगे आप सभी विद्यार्थियों को, आप सभी प्यारे बच्चों को यही स्टाइल, इससे भी ज़्यादा खतरनाक स्टाइल आपको और देखने को मिलेगा। तो देखिए ये भी एक ज़बरदस्त क्वेश्चन आता है अनुपात समानुपात से रिलेटेड, ये भी ज़बरदस्त कॉन्सेप्ट है, इसको भी देखिए, बहुत ईजी, बड़ा ईजी बताया जाएगा। देखिए आठ तेरह छब्बीस और चालीस में प्रत्येक में क्या जोड़ा जाए कि प्राप्त संख्या है समान अनुपात में हो जाए। तो देखो पहली दो संख्याओं को लिखेंगे आठ तेरह ऐसे, फिर बाद की दो संख्याओं को लिखेंगे छब्बीस चालीस। अब यहाँ पर एक टेक्निक यूज करनी है और इस प्रकार के चेक करोड़ों सवाल आ जाए सब इसी स्टाइल से फिनिश हो जाएंगे, चाहे तो वहां जोड़ा जाए पूछे चाहे घटाया जाए पूछे, सेम दोनों के लिए यही कॉन्सेप्ट यूज करना है। तो देखेंगे इसको बड़ा आसान तरीके से करेंगे। तो यहाँ पर हम इन दोनों का अंतर करेंगे, इधर इन दोनों का अंतर, अंतर लिख लेंगे, अंतर यानी कि डिफरेंस क्या बनता है इनका अंतर, तो इनका अंतर सोलह में से आठ घटाएंगे आठ और एक अठारह हो गया, और इधर इनका अंतर हो गया सत्ताईस। तो छोटा कर लेंगे इन्हें ताकि कैलकुलेशन आसान हो जाए, नौ दूनी अठारह, नौ तीन सत्ताईस। अब देखो क्रॉस मल्टी, जैसे मैंने यहाँ किया है क्रॉस मल्टी का अंतर करेंगे, इसका इसके साथ ऐसे तीन अटे चौबीस और तेरह दूनी छब्बीस, चौबीस देखो तीन अटे चौबीस, तेरह दूनी छब्बीस, छब्बीस माइनस चौबीस अंतर आता है दो। तो देखो यहाँ तो अंतर आ गया दो, और यहाँ के रेशो में अंतर देख लेंगे कितना है, तीन दो दो तीन दो तीन का अंतर एक, एक दूनी दो, दो जोड़ा जाएगा। तो यही हमारे क्वेश्चन का आंसर बनता है, जोड़ी जाने वाली संख्या है वह दो। Option A is right answer. तो फ्रेंड इस प्रकार के जितने भी क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे एग्जाम में या मैथ की बुकों में या नोट्स में, तो आप सबको ऐसे ही करना, तुरंत उत्तर आएगा। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, देखो जबरदस्त क्वेश्चन आपके सामने और सॉल्यूशन भी आपके सामने जबरदस्त होगा। मैं आपको बार बार बता रहा हूं, जबरदस्त सॉल्यूशन मिलेगा आपको। देखिए A plus B ratio A B plus C ratio C plus A, इसमें देखा गया है बी दो बार, सी दो बार, ए दो बार है और प्लस प्लस आ रहा है, और यहां पर भी A plus B plus C है, तो हम इन सभी को जोड़ लेंगे, ए दो बार, बी दो बार, सी दो बार, तो दो को बना जाएगा A plus B plus C. जब इन्हें जोड़ा है तो इनके रेशो को भी जोड़ लेंगे, छः सात और आठ के रेशो को ऐसे जोड़ेंगे, छः के प्लस सात के प्लस आठ के, के कांस्टेंट मान लेते हैं यहाँ पर इनको, जिससे कि कैलकुलेशन करने में बड़ा आसान हो जाए। तो देखो इनको जोड़ेंगे, अर्थात कितना हो गया जोड़, आठ अच्छा चौदह सात इक्कीस के, अब यहाँ पर a plus b plus c की वैल्यू यहाँ से उठा कर लिखेंगे, चौदह दूनी अट्ठाईस बराबर इक्कीस के, सात चौक अट्ठाईस, सात तीन इक्कीस, के का मान चार बटे तीन आ गया। देखिए के का मान आ गया चार बटे तीन। आसानी से आप इसको हल करेंगे। हमसे पूछा है सी का मान, सी का मान पूछा है, ए प्लस बी का मान पता लगते ही हमें मालूम हो जाएगा सी कितना है। तो देखो सी का मान, तो ए प्लस बी का मान हमारा यहाँ छः के है, छः के का मान यहाँ पर भरेंगे चार बटे तीन बराबर ए प्लस बी का मान आ जाएगा तीन दूनी छः, चार दूनी आठ, ए प्लस बी का मान आ गया आठ। तो जब ए प्लस बी का मान आठ है तो सी का छः हो जाएगा। देख लीजिए क्योंकि तीनों का मान चौदह है तो सी का आ जाएगा छः। बहुत ही आसानी से क्वेश्चन का आंसर आ चुका। देखो ए प्लस बी का मान आठ प्लस छः, आठ प्लस छः चौदह इसके बराबर, यानी कि सी का मान आ गया छः। Option A is right answer, ये रहा, बिल्कुल इजी। अब आप ये देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बनता है। एक व्यक्ति ने कुछ कलम अपने मित्रों ए बी सी डी में एक बटा तीन अनुपात एक बटा चार अनुपात एक बटा पांच अनुपात एक बटा छह में बांटा, तो उनके पास कम से कम, यह है इसमें टैग मोस्ट इंपोर्टेंट, कम से कम संख्या में कितने कलम होंगे। तो देखिए कम से कम संख्या में कुल कितने कलम होंगे, तो यहाँ पर जोड़े जाएगी उन कलमों की संख्या। लेकिन उससे पहले हम क्या करते हैं, इस फ्रैक्शन वाले अनुपातिक संख्याओं को सिंपल रूप में कन्वर्ट करेंगे और फिर उसको जोड़ लेंगे। कैसे, यहाँ पर तीन चार पाँच छह का एल सी एम बनता है साठ। देखिए साठ बन जाता है एल सी एम। अब साठ को इनसे बारी बारी भाग करेंगे, तीन से इसको भाग करा बीस, बीस ही कम बीस। अब कलमों की संख्या आ जाएगी, प्लस लगाएंगे, चार से साठ को काटा पंद्रह बार, पंद्रह ही कम पंद्रह, प्लस पांच से इसको बारह बार, बारह ही कम बारह, प्लस छह दाम साठ, दस ही कम दस। अब इन्हें जोड़ेंगे सभी को, सत्तावन होता है इनका जोड़, तो कम से कम कलमों की संख्या हो गई सत्तावन। यही हमारे क्वेश्चन का आंसर बनता है ऑप्शन ए। तो option A is right answer. तो देखो फ्रेंड, ऐसे आसानी से मैथ को हम कर देते हैं और ऐसे ही पूरा मैथ आपके सामने इजी बाय इजी बनता जाएगा। और मैथ बस एक खिलौना है, इसको खेलो, बिल्कुल इजी है ये, कोई डिफिकल्ट नहीं होता। आप वैसे डर जाते हो, डर नहीं लगता इससे, बिल्कुल इजी बनेगा ये। अगर आपको डर लगता है तो आप मुझसे पढ़िए, डर नहीं लगेगा, मुझसे पढ़ो आप, देखता हूं डर कैसे लगता है आपको। मैथ क्यों नहीं आता, हम देखेंगे मैथ क्यों नहीं आता आपसे।
यदि x ratio y, देखो बहुत आसान, x की वैल्यू तीन y की दो, देखिए फिनिश हो जाएगा। एक्स वाई की वैल्यू तीन दो है तो इससे ही कवर हो जाएगा, योग बराबर योग से कर लेंगे। एक्स वाई का योग नब्बे दिया है तो हमारे रेशो का योग पाँच हो गया। देखिए पाँच से अठारह बार काटा मैंने। और एक्स वाई का अंतर बताओ, एक्स वाई का अंतर एक है, एक की गुणा कर देंगे इसमें अठारह आ जाएगा एक्स वाई का अंतर। देखिए बहुत आसानी से फिनिश हो गया यहाँ पर एक्स वाई का अंतर अठारह। लीजिए ये है बिल्कुल आसान बताया है मैंने, आपको डरने की आवश्यकता नहीं है। अगर आपको डर लगता है तो आप मुझसे कांटेक्ट करें, हमारा मोबाइल नंबर है नब्बे चौरासी चौदह इक्यासी चौंतीस। हम आपको बिल्कुल डिटेल में हर चीज़ बिल्कुल आसान बताएंगे और आप अपने आप भी घर पर रहकर ही कर सकते हैं। हमारी बस एक टेक्निक को सीख लीजिए, आप कॉल करें, आपको इसका समाधान कराया जाएगा और आपके लिए मैथ बिल्कुल इजी, बिल्कुल सिंपल हो जाएगा, डर खत्म हो जाएगा आपका। क्वेश्चन नंबर तीस, बड़ा ही जबरदस्त और बेस्ट सॉल्यूशन। देखो दो संख्याएं तीसरी संख्या से क्रम से पच्चीस परसेंट पैंसठ परसेंट अधिक है। देखिए यहाँ पर तीन संख्याएं है, पहली, दूसरी और तीसरी। इन वाली दो संख्याओं की बात कर रहा है वह कि पहली ये दो संख्याएं तीसरी संख्या से पच्चीस परसेंट पैंसठ परसेंट अधिक है। इससे ये सौ परसेंट है तो इससे ये पच्चीस परसेंट अधिक हो गई एक सौ पच्चीस, और ये पैंसठ एक सौ पैंसठ परसेंट। अब इन दोनों संख्याओं का अनुपात क्या होगा, इन दोनों का पूछा है, इन दोनों का अनुपात क्या होगा, अनुपात बता दीजिए। चलिए पाँच से काट दीजिए, पाँच दूनी दस, पाँच पंजे पच्चीस, पाँच तीय पंद्रह, पाँच तीय पंद्रह, तो इन दोनों का अनुपात आ गया पच्चीस अनुपात तैंतीस। वेरी सिंपल, देखिए option D is right answer. बहुत ही इजी, बिल्कुल इजी तरीके से क्वेश्चन का सॉल्यूशन आपके सामने आ चुका है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन भी बिल्कुल इजी करेंगे। एक स्कूल में लड़कों लड़कियों का अनुपात सत्ताईस तेईस है, यदि इनकी संख्या में अंतर दो सौ का, देखिए इक्वल टू इक्वल हो गया, यहाँ पर अंतर दो सौ का तो अनुपात में अंतर देख लेंगे कितने का, चार का। अब पूछा है तो लड़कों की संख्या बताओ, लड़के सत्ताईस के अनुपात में है, सत्ताईस की गुणा कर देंगे, लड़कों की संख्या आ जाएगी। देखिए चार से काटा पचास बार दो सौ को, और सत्ताईस पंजे एक सौ पैंतीस होता है और एक जीरो या तेरह सौ पचास लड़कों की संख्या थी। तो देखिए लड़कों की संख्या आसानी से मालूम हो गई है। Option A is right answer, option A तेरह सौ पचास। देखिए नेक्स्ट इस तरह का मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले एक क्वेश्चन भी बताया था, जब दो बार रेशो आ जाए तो कैसे करते हैं। दो बार रेशो आ जाए, तीन संख्याओं का योग दो सौ अस्सी है, पहली दूसरी संख्या का अनुपात दो तीन और दूसरी व तीसरी का अनुपात चार पाँच है, तो दूसरी संख्या बताओ। तो देखो तीन संख्या आ गई, इन तीनों का योग हो गया दो सौ अस्सी। योग बराबर योग करेंगे, योग बराबर योग। देखो अंकों का योग तो आ गया दो सौ अस्सी, रेशो का योग बनाना है, लेकिन सबसे पहले तीनों संख्याओं का रेशो बताएंगे। तो मैंने बताया था इस चार की दोनों में गुणा करेंगे, चार दूनी आठ और चार तीन बारह कर दिया देखिए गुणा। फिर इस पांच की लास्ट वाले नंबर में गुणा करेंगे, पांच तीन पंद्रह, आ गया तीनों संख्याओं का रेशो। अब यहाँ पर तीनों का योग दो सौ अस्सी है, तो हमारा तीनों का योग हो गया बारह आठ बीस पंद्रह पैंतीस, तो पैंतीस अट्ठे होता है दो सौ अस्सी, पैंतीस अट्ठे दो सौ अस्सी। देखिए आठ पंजे चालीस, जीरो आठ चौबीस अट्ठाईस, पैंतीस अट्ठे दो सौ अस्सी। दूसरी संख्या बताओ, दूसरी में गुणा कर देंगे बारह की, इसमें आठ की बारह में गुणा कर देंगे। देखिए एक रेशो की वैल्यू आठ आ गई, बारह की हो गई बारह अट्ठे छियानवे, तो हमारे क्वेश्चन का आंसर बन गया छियानवे, ऑप्शन डी। तो option D is right answer, छियानवे। क्वेश्चन नंबर तैंतीस, बहुत ही बेस्ट और आसान टेक्निक से आपको क्वेश्चन का सॉल्यूशन कराया जाएगा। देखो x को नौ, पंद्रह, इक्कीस और इकतीस प्रत्येक में जोड़ा जाए तो प्राप्त संख्या समानुपात में हो जाती है, तो जोड़े जाने वाली x संख्या का मान बताए। तो ऐसा क्वेश्चन मैंने अभी पढ़ाया था, तो बहुत ही इजी है। देखिए समानुपात में हो जाती है नौ पंद्रह, पहली दो संख्या लिखेंगे, बाद की दो संख्या साथ में लिखेंगे, इक्कीस और इकतीस। अब जैसे कि मैंने बताया था इन दोनों का अंतर, इधर इन दोनों का अंतर लिखेंगे। चलिए लिख लेते हैं अंतर। तो बारह नौ इक्कीस, बारह का अंतर आया, इधर इनका अंतर हो गया ग्यारह में ते पाँच घटाएंगे छः, दो एक सोलह। छोटा रेशो करेंगे इनका, चार ते बारह, चार चौक सोलह। क्रॉस मल्टी करेंगे, बताया था मैंने, नौ चौक छत्तीस और पंद्रह ते पैंतालीस, इनका अंतर आ गया हमारा नौ। और इधर इन दोनों का अंतर आ जाता है तीन व चार में अंतर एक, अंतर से अंतर काटेंगे एक नंबर नौ, तो वह संख्या है नौ, यही x का मान है, तो संख्या नौ जोड़े जाएगी। तो ऑप्शन सी हमारे क्वेश्चन का आंसर आ चुका नौ। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि ए बी सी का रेशो एक बटे चार, एक बटे तीन, एक बटे दो के अनुपात में है तो ए बटे B, B C, C A का अनुपात हमें बताना है। तो देखो बहुत ही आसान, यहाँ से ए बी सी का एक्चुअल रेशो निकालेंगे, चार तीन दो का एल सी एम आ जाएगा बारह। अब बारह को बारी बारी भाग करेंगे इन्हीं संख्याओं से, चार ते बारह, तीन आ गया एक रेशो, तीन चौक बारह चार और दो छिक बारह छः, ए बी सी का रेशो आ गया। अब ये यहाँ पर हम लिख लेंगे, ए का रेशो तीन, बी का चार और बी का चार, सी का छः, सी का छः, ए का तीन। अब यहाँ पर वही तरीका, सिंपल सा तरीका, चार बारह और तीन का एल सी एम आ जाएगा बारह आ जाएगा, बहुत आसान से। चार तीन बारह, तीन तीन नौ, छः दूनी बारह, दो चौका आठ, तीन चौक बारह, चार छः चौबीस। ये आ गया ए बी सी का, यानी कि इस मान का रेशो आ गया नौ आठ चौबीस। तो हमारे क्वेश्चन का आंसर आ गया ऑप्शन बी is right, नौ आठ चौबीस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बहुत ही बेस्ट। एक कमरे में मेज और कुर्सी का अनुपात सात नौ है। यदि कमरे में मेज और कुर्सियों की कुल संख्या पाँच सौ साठ देंगे, योग बराबर योग हो जाएगा, इधर संख्याओं का योग तो इधर रेशो का योग, सात नौ सोलह, सोलह तीन अड़तालीस, सोलह पंजे अस्सी, पैंतीस बार काटा। तो कुर्सियों की संख्या बताओ, कुर्सियों की संख्या है रेशो नौ में गुणा करेंगे, यहाँ पर कुर्सियां आ जाएगी हमारी नौ पंजे पैंतालीस, चार नौ तीन सत्ताईस और चार इकतीस, तीन सौ पंद्रह कुर्सियां आ गई। तो कुर्सियों की संख्या हो गई तीन सौ पंद्रह। यही हमारे क्वेश्चन का आंसर बनता है तीन सौ पंद्रह, ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर छत्तीस, देखो क्वेश्चन नंबर छत्तीस बहुत ही सुपर और बेस्ट तरीके से देखो। एक थैले में सफेद मार्बल और लाल मार्बल का अनुपात तीन पाँच है। यदि लाल मार्बल की संख्या है डेढ़ सौ, देखिए यहाँ पर लाल मार्बल की संख्या का रेशो है पाँच, पाँच का यो तीन तीस गुणा है, देखो पाँच का तीस गुणा है, ये तीस पंजे डेढ़ सौ, तो तीन का तीस गुणा हो जाएगा नब्बे, तीन का तीस गुणा हो जाएगा नब्बे, तो सफेद मार्बल हो गई नब्बे। ऑप्शन ए हमारे क्वेश्चन का आंसर आ चुका, ऑप्शन ए। तो बहुत ही इजी तरीके से क्वेश्चन का सॉल्यूशन आ चुका। नेक्स्ट सैंतीस, यदि दस एक्स प्लस पाँच रेशो बयालीस एक्स प्लस आठ पाँच आठ का ट्रिप्लिकेट रेशो है या घनानुपात है तो x के घन का मान बताएं। तो चलिए करते हैं इसको हल, आसान है। दस एक्स प्लस पाँच रेशो में बटे में बयालीस एक्स प्लस आठ बराबर, ये ट्रिप्लिकेट रेशो का मतलब इनका घन बनाएंगे, पाँच और आठ का घन, पाँच का घन एक सौ पच्चीस, पाँच का घन और आठ का घन पाँच सौ बारह। यही हमारा ट्रिप्लिकेट रेशो होता है। इन संख्याओं का घन बना लेते हैं। जैसे यहाँ पर भी ट्रिप्लिकेट रेशो पूछा गया है तो तीन बटे चार का घन बनाएंगे और फिर जैसे ये क्वेश्चन सोल्व होगा सेम उसी तरीके से इसको हल करना है। तो चलिए यहाँ पर हम x की वैल्यू फाइंड करेंगे। यहाँ से पहले इसको छोटा करते हैं, पाँच यहाँ पर कॉमन है, पाँच दूनी दस, पाँच एकम पाँच और पाँच से ये पच्चीस बार कटेगा, तो पाँच दूनी दस, पाँच एकम पाँच, पाँच से ये पच्चीस, तो यहाँ तो आ जाएगा दो एक्स प्लस यहाँ वन और बटे में यहाँ पर दो से कटेगा ये, दो से इक्कीस बार x plus दो चौका आठ बराबर नीचे दो से घटेगा दो सौ छप्पन और ऊपर पाँच से ये पच्चीस बार कटता है। देखिए अब यहाँ से हम क्रॉस मल्टी करेंगे और x की वैल्यू फाइंड करेंगे। देखो दो सौ छप्पन दूनी पाँच सौ बारह एक्स, पाँच सौ बारह एक्स प्लस दो सौ छप्पन बराबर पच्चीस एकम पच्चीस, दो पच्चीस दूनी पचास और दो बावन एक्स प्लस पच्चीस चौका सौ। अब देखो दो पाँच सौ पच्चीस एक्स है, यहाँ पाँच सौ बारह और ये वाली संख्या इधर घटेगी, तेरह एक्स रह जाएगा इधर, और दो सौ छप्पन में से मैं ये घटा दूंगा सौ तो एक सौ छप्पन बचता है। तो तेरह ही कम तेरह, तेरह दूनी छब्बीस, तो हमारा x का मान आ गया बारह। तो देखो x का मान बारह आ गया। अब यहाँ पर x का घन पूछा है, x का घन होता है बारह का घन होता है सत्रह सौ अट्ठाईस। यदि हम इसका घन करें बारह का घन, यानी कि x का घन है तो बारह का घन करेंगे हम, बारह का घन होगा सत्रह सौ अट्ठाईस। यही हमारे क्वेश्चन का आंसर बनेगा ऑप्शन सी। तो option C is right answer. बहुत ही आसान तरीके से आप इसको कर सकते हैं। ऐसे ही है हमारा नया क्वेश्चन है। देखो दो एक्स प्लस तीन बटे में पाँच एक्स प्लस चार बराबर हो गया, इसका घन करेंगे तीन का घन सत्ताईस, चार का चौंसठ। अब देखो इसको क्रॉस मल्टी करेंगे, चौंसठ दूनी एक सौ अट्ठाईस एक्स प्लस तीन चौक बारह, तीन छंग अट्ठारह एक उन्नीस प्लस का है ये बराबर सत्ताईस पंजे एक सौ पैंतीस एक्स प्लस सत्ताईस चौका एक सौ आठ। अब देखो इसमें एक सौ पैंतीस में थे सात, ये पंद्रह में तो आठ घटाएंगे सात बचेंगे, एक सौ पैंतीस में से एक सौ अट्ठाईस घटाएंगे सात एक्स बराबर एक सौ बानवे में से मैं एक सौ आठ घटाऊंगा, इधर बारह में से आठ घटाएंगे चार, आठ में से आठ चौरासी रह गया, तो सात से मैंने इसको काटा बारह बार, तो x का मान आ गया बारह। अब यहाँ पर पूछा है x का वर्ग बताओ, x का वर्ग, तो x बारह का वर्ग करेंगे एक सौ चवालीस, तो एक सौ चवालीस हमारे क्वेश्चन का आंसर बनता है ऑप्शन सी। तो option C is right answer होगा।
क्वेश्चन नंबर उनतालीस, देखो बहुत ही बेस्ट जबरदस्त क्वेश्चन आपके सामने। चार नौ के अनुपात में ए और बी के बीच उनतालीस कैंडियां बांटी जाती है, तो बी को ए से कितनी अधिक कैंडी मिलती है? तो देखो इक्वल टू इक्वल टोटल कैंडियों की संख्या उनतालीस है और ए बी को बांटी गई अनुपातिक रूप में कैंडियों का अनुपात चार नौ, तो टोटल इक्वल टू इक्वल करेंगे, टोटल उनतालीस कैंडियाँ, हमारा टोटल रेशो का योग नौ चार तेरह, तेरह तीन उनतालीस, एक रेशो की वैल्यू है तीन। तो बी को ए से कितनी अधिक मिली? बी को ए से पाँच ज़्यादा मिली, पाँच की गुणा करेंगे तो पाँच तीन पंद्रह, पंद्रह अधिक मिली। तो यही हमारे क्वेश्चन का आंसर बनता है, ऑप्शन बी is right. तो देखिए बहुत आसानी से आप इक्वल टू इक्वल फॉर्म में हर क्वेश्चन को इजी बना सकते हो। यही ज़बरदस्त खतरनाक कॉन्सेप्ट है, इससे आप मैथ इजी कर सकते हो, मैथ को खिलौना बना सकते हो, अपने डर, अपने अंदर का जो डर है वो फिनिश कर सकते हो, मैथ पर आप हावी हो सकते हो इसी कॉन्सेप्ट से। और यदि फिर भी आपको डाउट है, कोई दिक्कत आती है तो आप मुझसे कांटेक्ट करें। हमारा मोबाइल नंबर नब्बे चौरासी चौदह इक्यासी चौंतीस, इस पर कांटेक्ट कीजिए, मैं आपकी सारी प्रॉब्लम घर बैठे ही सोल्व करूंगा मैथ से रिलेटेड। आइए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन। देखो यहाँ पर यदि चार पाँच रेशो बारह दस समानुपात एक्स बटे छः रेशो नौ दो नौ बटे दो हो तो एक्स का मान बताना। सीधा सा ये फ्रैक्शन में आ गया, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर चार बार रेशो है, समानुपात का चिन्ह बीच में है, तो बाहरी पदों की गुणा करेंगे और यहाँ पर भीतरी पदों की गुणा, तो यहाँ से x की वैल्यू हमें प्राप्त हो जाती है। चलिए इधर लेते हैं, चार बटे पाँच गुणा में नौ बटे दो बराबर बारह बटे दस गुणा में x बटे छः। तो चलिए हो जाता है, देखो पाँच दूनी दस थे मैंने दस काटा, छः दूनी बारह और दो दूनी चार, नौ दूनी अठारह। तो चलिए देख लीजिए x का मान अठारह आ गया आपके सामने, ऑप्शन डी। तो option D is right answer, x बराबर अठारह। नेक्स्ट देखते हैं, इक्कीस चॉकलेट पाँच दो के अनुपात में बांटी जाती है, वही योग बराबर योग, तो इक्कीस चॉकलेट पाँच दो के अनुपात में टोटल योग सात हो गया, सात तीन इक्कीस। छोटे हिस्से में कितनी चॉकलेट आएगी? छोटा हिस्से का रेशो दो है, तीन दूनी छः, छः चॉकलेट आएगी छः, तो छोटे हिस्से में छः चॉकलेट आएगी छोटे हिस्से में। चलिए आंसर आ चुका है, तो option B is right answer, option B हमारे क्वेश्चन का आंसर बनता है। क्वेश्चन नंबर बयालीस, बहुत ही बेस्ट क्वेश्चन। श्रीमती सिंह के परिवार की मासिक बचत और व्यय का अनुपात तीन आठ था। यदि परिवार की आय सत्ताईस हजार पांच सौ सत्ताईस हजार पांच सौ थी तो बचत ज्ञात करो। तो देखिए इक्वल टू इक्वल करेंगे, योग बराबर योग से टोटल परिवार की आय सत्ताईस हजार पांच सौ, और यदि हम बचत और व्यय को एक जगह जोड़े तो हमारी आय आ जाती है आठ तीन ग्यारह, हमारी आय आ जाएगी ग्यारह। योग आय का योग हो जाएगा ग्यारह, ग्यारह दूनी बाईस, पाँच ग्यारह पंजे पचपन, दो जीरो पच्चीस सौ। एक रेशो की वैल्यू पच्चीस सौ हो गई। बचत पूछा है, बचत का रेशो तीन है, तीन में गुणा करेंगे पच्चीस सौ की तो बचत आ जाएगी हमारी पच्चीस तीन पिछहत्तर सौ। यही हमारे क्वेश्चन का आंसर बन जाता है पिछहत्तर सौ। Option B is right answer. तो देखो इसको फटाफट जल्दी जल्दी करेंगे और सेकंडों में इसको निपटाएंगे। देखो यदि चौरासी को पाँच नौ के अनुपात में टोटल योग चौरासी, मैंने बार बार कहा है इसी कॉन्सेप्ट से सारे क्वेश्चन हल होते हैं। तो इधर रेशो का योग ले लेंगे, नौ पाँच चौदह, चौदह छिक चौरासी, छह बार घटा। दोनों भागों में कौन सा भाग बड़ा है, बड़ा भाग नौ है, नौ में गुणा कर देंगे, नौ छिक चौवन, चौवन आ गया बड़ा भाग, देख लीजिए ये आ गया बड़ा भाग चौवन। Option A is right answer. अब यदि x ratio सोलह समानुपात तिरसठ रेशो छत्तीस है तो x का मान बताए। बाह्य पदों की गुणा भीतरी पदों की गुणा लिखेंगे, छत्तीस गुणा x बराबर सोलह गुणा तिरसठ, नौ चौक छत्तीस, नौ सत्ते तिरसठ, चार चौक सोलह, x बराबर आ गया चार सत्ते अट्ठाईस। अट्ठाईस हमारे क्वेश्चन का आंसर बन गया है। Option C is right answer. देखिए क्वेश्चन नंबर पैंतालीस, बहुत ही आसान तरीके से क्वेश्चन का सॉल्यूशन देखो। यदि एक सौ चौवन मीटर लंबी रस्सी नौ पाँच के अनुपात में विभाजित की जाती है, देखिए टोटल रस्सी की लंबाई है एक सौ चौवन और इसके रेशो की टोटल योग हो गया, हो गया नौ पाँच चौदह, नौ पाँच चौदह, चौदह एकम चौदह एकम चौदह, ग्यारह बार कटेगा ये। तो छोटे टुकड़े की लंबाई बताओ, छोटा टुकड़े का रेशो पाँच है, पाँच की गुणा करेंगे इसमें, छोटे टुकड़े की लंबाई ग्यारह पंजे पचपन, मीटर। तो देखिए क्वेश्चन का आंसर आ चुका है पचपन metre. Option B is right answer. Check करो और देखो, और आपका मैथ बिल्कुल आसान बनाया जाएगा। देखो यदि x ratio चार समानुपात y ratio पाँच है तो एक्स वाई का रेशो बताओ। बाह्य पदों की गुणा भीतरी पदों की गुणा करेंगे, पाँच एक्स बराबर हो गया चार वाई, और बराबर में अनुपात उल्टा होता है, एक्स का रेशो चार है, वाई का रेशो पाँच है, तो एक्स का चार वाई का पाँच, यही हमारे क्वेश्चन का आंसर आ गया, एक्स का चार वाई का पाँच। Option B is right answer. तो फ्रेंड्स यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है, पसंद आई है, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें, जिससे कि हम आपके सामने बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चनों का सॉल्यूशन ला सके और आपके सामने नए नए बुकों के सॉल्यूशन लाएंगे, जिससे कि आप घर बैठे ही मैथ में महारत हासिल कर सकते हो और मैथ की कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं आने देंगे। यदि आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो आप हमसे कांटेक्ट कीजिए, आप आपका हम मैथ में बिल्कुल फिनिश यानी कि डर ख़त्म कर देंगे। तो फ्रेंड्स बहुत ही अच्छे तरीके से आप मैथ को सीखे और आगे बढ़ते जाइए, आप मैथ के महारथी कहलाओगे। तो आज की वीडियो यहीं पर ही समाप्त होती है। इससे नेक्स्ट वीडियो में हम चैप्टर नंबर सेवन साझेदारी का लेके आएंगे, पार्टनरशिप का चैप्टर। Thank you, welcome, धन्यवाद।